दिसंबर। सभी का स्वागत और अभिनंदन, धन्यवाद। सर्वप्रथम हम prabhupada जी की शिक्षा पढ़ेंगे। ये एक हमारे गुरु भाई थे सुखदेव जी, उनको पत्र लिखा 28 दिसंबर को prabhupada जी ने, 28 दिसंबर 1974 को ये पत्र लिखा। एक सच्चा वैष्णव कभी नहीं कहेगा कि वह किसी अन्य से श्रेष्ठ है। ये भी एक बड़ी विचारने की बात है। जो वैष्णव बनना बहुत दूर की बात है, और ये सब लोग ध्यान रखो, आवाज़ ठीक आ रही है सबको? और वैष्णव ही भगवान विष्णु कृष्ण को प्राप्त कर सकते हैं। तो prabhupada वैष्णव की परिभाषा बता रहे हैं यहाँ। सच्चा वैष्णव कभी नहीं कहेगा कि वह दूसरे से श्रेष्ठ है, किसी दूसरे वैष्णव से श्रेष्ठ है। वह कहेगा कि वह सबसे अधम है। यदि वह कहता है कि वह श्रेष्ठ है तो वास्तव में वह श्रेष्ठ नहीं है। तो ये बीमारी हम सबको है। हम अपने आप को श्रेष्ठ जो है कहना चाहते हैं, हम बड़े श्रेष्ठ हैं, हम बड़े महान हैं। कैसे? ये मेरा अनुभव है। गुरु कृपा से हमें ये गुरु का पद मिला और हमारा ये कर्तव्य है, जिन जिन को prabhupada जी ने, गौर निताय ने, राधा कृष्ण ने हमारे पास भेजा, उनके दोष दूर हों और वो भक्ति पथ में आगे बढ़े, हम भी बढ़े और वो भी बढ़े। तो उस दृष्टि से हम प्रयास करते हैं सुधार करने का, लेकिन कुछ ऐसे भी आत्माएं मिली जो कभी भी अपना सुधार नहीं करना चाहती। हमने, हमको ये बताया भाई ये गलती है, ये गलती है, तो वो उसको बात को काट देंगे और अपने आप को श्रेष्ठ साबित कर देंगे। ये रोग है, इसको याद रखो। अभी देखो कि एक पंचतत्व में परम वैष्णव srila श्रीवास ठाकुर हैं। बोलो srila श्रीवास ठाकुर जी महाराज की। महाप्रभु ने ये आंदोलन srila श्रीवास ठाकुर जी के घर से शुरू किया था।
तो श्रीवास ठाकुर के घर का दरवाज़ा बंद कर, उस समय भारत की हालत, बंगाल की हालत बड़ी खराब थी, लोग भटक गए थे। तो वहाँ से kirtan भगवान स्वयं ये kirtan से ही हमारा कल्याण है, वहीं kirtan होता था। और आप ये सब याद रखो, जितना भी हो सके kirtan करने का प्रयास करो। लोगों के कानों में ये महामंत्र का जो है उच्चारण उनके कानों में जाए, धीरे धीरे उनकी शुद्धि होगी। prabhupada जी ने kirtan के द्वारा सिद्ध कर दिया है। तो वहाँ पर गौर भगवान के पार्षद सब मिल करके kirtan करते थे। तो एक चपल गोपाल नाम का व्यक्ति था, ब्राह्मण था वो, लेकिन वो तंत्र विद्या में मानता था, तांत्रिक था। देखो, एक दूसरे वैष्णव की कदर जो वैष्णव होगा वही करेगा। अगर वो वैष्णव नहीं है तो वह उसकी कदर नहीं कर सकता। वो जैसी दृष्टि वैसी सृष्टि। अगर दृष्टि ठीक नहीं है आगे कुछ भी ठीक नहीं दिखाई देगा। अगर ठीक होगा भी तो नहीं दिखाई देगा, क्योंकि दृष्टि अच्छी नहीं है। तो श्रीवास ठाकुर बाहर से kirtan सुनता था, कहते बड़ा ये दरवाज़ा बंद करके kirtan करते हैं, मैं इसकी बेइज्जती करूंगा srila श्रीवास ठाकुर की। तो उसने क्या किया, चपल गोपाल वो काली का उपासक था। बंगाल में बहुत सारे लोग काली माता को पूजते हैं। रामकृष्ण परमहंस जो थे वो भी काली उपासक थे। उनकी कृपा से सारे बंगाली काली उपासक बन गए। और घर घर में मांस, घर घर में मदिरा और घर घर में ये सब उल्टे सीधे काम होने लगे। तो और रात को आया और उसने श्रीवास ठाकुर के घर के आगे काली पूजा का सामान फेंक दिया। जो भी काली पूजा में लगता है, मांस शराब जो भी है, गंद खाना, वहाँ फेंक दिया। रात के टाइम सब लोग सो रहे थे। दूसरे दिन आके वहाँ खड़ा हो गया। आने जाने वालों को कहता है तुम इसको वैष्णव कहते हो, ये देखो काली पूजा का सामान इसके घर के आगे पड़ा हुआ, ये काली पूजा का है।
देखो, जो बुरा है ना, उसको बुरे ही दिखाई देते हैं। असल में सब बुरे नहीं होते, हमारी दृष्टि का अंतर होता है। अगर मैं बुरा हूं तो मैं सबको बुरा ही देखूंगा, सबके अंदर दोष देखूंगा। अगर मैं अच्छा हूंगा तो मुझे सब अच्छे दिखाई देंगे। एक कथा आती है भक्तमाल में राजा वासुदेव की। राजा वासुदेव जो थे वो कहीं भी बुराई नहीं देखते थे, बड़े महान आत्मा थे वो। एक दिन देवलोक में इंद्र अपने आसन पर बैठे हुए हैं, देवताओं के राजा, सारे देवता बैठे हैं। तो चर्चा हो रही है वासुदेव जी की कि वासुदेव कहीं दोष नहीं देखते। एक देवता खड़े हो गए, कहते हैं कि मैं नहीं मानता ये बात, मैं सिद्ध कर दूंगा कि वासुदेव दोष भी देखते हैं। चुप रहे सब लोग। वो देवता नीचे जमीन पर आए, वासुदेव राजा थे, उनकी सवारी आ रही थी, सवारी आ रही थी तो वो देवता एक सड़ा हुआ कुत्ता बन गए। कुत्ता सड़ रहा है, बदबू आ रही है उससे। सवारी जब पास में पहुंची तो सब नाक मुंह उन्होंने मुझे बदबू आ रही है कुत्ते से। केवल कुत्ते बेचारे सड़ जाते हैं पड़े पड़े, जीव उनका कर्म ही ऐसा है, ऐसी योनि मिली, सब नाक मुंह मरोड़ने लगे। तो वासुदेव जी ने क्या कहा, तो सड़े हुए कुत्ते के दांत बाहर निकल गए हैं। कहते देखो इसके दांत कैसे हैं, जैसे कलियां जैसे हैं, बड़े सुंदर। उधर गुण निकाल दिया उन्होंने और देवता प्रकट हुए, कहते आप धन्य हैं, आप कहीं दोष नहीं देखते। तो ये जो दोष दृष्टि है ये हमारा दोष है, हमारी कमी है। फिर सभा में जाकर कहा कि इंद्र को कहा कि आप ठीक कहते हैं, वासुदेव जी के एक सड़े हुए कुत्ते में भी उन्होंने गुण देख दिया, इसकी देखो दांत कितने सुंदर हैं, कलियों की तरह इसके दांत हैं। तो आप सब लोग, सब इंटरनेट में सुनने वाले, सब यहाँ पर बैठे हुए, दोष नहीं देखना कहीं भी। कबीर जी ने बड़ा सुंदर कहा है, दोहा बड़ा अच्छा है उनका, बुरा खोजन मैं निकला, बुरा मिला ना कोई। कबीर साहब कह रहे हैं मैं बुरे की खोज में निकला, कोई बुरा मिला ही नहीं मेरे को। जो मन खोजा अपना, मुझसे बुरा ना कोई। जब मैंने अपने मन को खोजा, देखा तो मेरे जैसा कोई बुरा ही नहीं है। महान आत्माएं कितनी महान हो, कहते मैं बड़ा पतित हूं। एक बार prabhupada lecture कर रहे थे, एक मूर्ख आदमी बोला, prabhupada बता रहे थे, सच्चाई बता रहे थे, तो वो मूर्ख खड़ा हुआ, कहते आर यू फर्स्ट क्लास, आप प्रथम श्रेणी के हैं? prabhupada कहते no I am fifth class, मैं पंचम श्रेणी का हूं। वैष्णव विनम्र होते हैं, वैष्णव कभी भी अपने आप को सही सिद्ध नहीं करते, पर वही सही होते हैं। तो याद रखो, सारी माताएं, सारे भक्त, हरि बोल, क्या चल रहा है, इधर ध्यान दिया करो सत्संग में। सुबह जो है ना सत्संग में ध्यान देना है। कई बार हम कहते हैं, कई आदमी कहते हैं मेरा क्या होगा। अरे आपका क्या होगा ये आपके हाथ में है। आप अगर अच्छे बनेंगे तो अच्छा होगा, अगर अपने दोष नहीं निकाले तो फिर भाई अच्छा नहीं हो सकता। चिंता तो रहती है मन को, मेरा क्या होगा, मेरा क्या होगा। तो हमें अगर मेरे में कुछ दोष हैं तो मुझे अधिकार नहीं है, क्षमा कीजिए, अगर मेरे में कुछ गुण हैं तो मुझे अधिकार नहीं है दोषों को रखने का। माया बड़ी प्रबल है भगवान की, बड़ी प्रबल है। माया के वशीभूत होकर कुछ गुण अगर हम तो हम अपने दोषों को ही बनाए रखना चाहते हैं, मैं जैसा करता हूँ वैसा, वो ठीक नहीं है। तो हमारा अच्छा तभी होगा जब हमारे से दोष निकल जाएंगे। और भक्ति विनोद ठाकुर महाराज जो बहुत बड़े महान आचार्य, एक पुस्तक उन्होंने लिखी बंगला भाषा में, मैंने एक को दी थी उसका अनुवाद करने के लिए, उस भले मानस ने उसका अनुवाद भी नहीं किया और पुस्तक भी नहीं दी मेरे को, किसी ने दी थी मेरे को वो पुस्तक। तो उस पुस्तक में एक बात क्या लिखी थी भाई, मुझे किसी ने बताई थी कि अपने दोषों की लिस्ट तैयार करो, एक दोष को निकालने में तीन साल लगेंगे। पहली बात यह है कि हम अपने दोषों को मानते ही नहीं कि मेरे में दोष है। हम हमेशा अपने आप को देखो कि दोष बने रहे और आत्मा ने शरीर छोड़ दिया, फिर भगवान नहीं मिल सकते, याद रखो। मेरे पास एक ऐसी भी आत्मा आई, बड़ी दूषित आत्मा, बहुत दूषित, लेकिन जब भी हमने उसका दोष बताया उसने स्वीकार किया। मैंने कहा लिख के दे, तो लिख के दे देता जी वो आत्मा। आज prabhupada कृपा से उस आत्मा में परिवर्तन दिख रहा है।
हम दोष ही नहीं स्वीकार करते तो परिवर्तन कैसे आएगा? बीमारी है ना ये। देहात्मक बुद्धि कुनपे त्रिधातु के, श्लोक निकालो। सा एवा की गोखरा। ये जो शरीर कफ पित्त बात से बना हुआ शरीर है, प्रधान कफ है, पित्त और बात, तीन बात चीजों से ये शरीर बना है। मांस, मज्जा, खून, हड्डियां। तो ये शरीर जो है, अपने आप को जो शरीर समझता है उसको कहा वो गाय है या गधा है। ये श्लोक मैं पूरा पढ़ने का प्रयास करता हूं। दसम स्कंद चौरासीवा अध्याय तेरहवां श्लोक। जय prabhupada. यस्यात्म बुद्धि कुणपे त्रिधातु के स्वदीहि कलत्रादिषु भूम इज्जदि यत् तीर्थ बुद्धि सललेन करहचिज जनेशव अविगेशु सा एवा गोखरा। ये कुरुक्षेत्र के सूर्य ग्रहण के समय भगवान श्री कृष्ण प्रवचन देते हैं। ये कृष्ण भगवान के शब्द हैं। ये कुरुक्षेत्र में भगवान ने ये कहा। श्याम कहाँ जा रहा है ये? अरे बोल, कहाँ गया? बोला उसको। वो अमरनाथ जी है नहीं प्रवचन में, बोला उसको। तो भगवान के शब्द, ये भगवान, एक बात याद रखो, कृष्ण हम सबका भला चाहते हैं। अगर मेरा भला नहीं हो रहा, मेरा बुरा हो रहा, तो वो मेरे कारण हो रहा है, कृष्ण के कारण नहीं हो रहा। कहाँ जा रहा था तुम? क्या कह रहा है?
नाक साफ करने जा रहा था, तो घंटा लगता है तेरे को नाक साफ करने में। प्रवचन के टाइम बाहर साफ करके आया करो नाक, बाहर भागता है। तो कृष्ण भगवान ने गीता में कहा है, सुहृदम सर्वभूतानाम, मैं सब जीवों का शुभ चिंतक हूं। तो हमारा शत्रु कौन है फिर? हम ही अपने शत्रु हैं, और हमारा शत्रु हमारा मन है, जो इंद्रियों के तर्पण में लगा है, जो विषय विकारों में लगा हुआ है। हमारा मन हमारा शत्रु है। तो कुरुक्षेत्र के युद्ध में ये परमपिता ने, भगवान ने ये श्लोक कहा, जो व्यक्ति कफ, पित्त और वायु से बने निष्क्रिय शरीर को स्वयं मान बैठता है, ये निष्क्रिय है, काम कब तक करेगा? जब तक आत्मा इसमें रहेगी। आत्मा इसमें से निकल गई तो सड़ना शुरू हो जाएगा ये। इसको फिर जमीन में दबाना, दबाना पड़ता है या फिर जलाना पड़ता है। सबको नहीं, हमारे सनातन धर्म के अनुसार सबको नहीं दबाया जाता, केवल सन्यासियों के शरीर को उनको समाधि दी जाती है, और बाकी शरीर गृहस्थी हैं या ब्रह्मचारी हैं या वानप्रस्थी हैं, उनके शरीर को अग्नि को अर्पण किया जाता है, अग्नि जला देती है। तो ये निष्क्रिय है, ये भगवान कह रहे हैं, पित्त तथा वायु से बने निष्क्रिय शरीर को स्वयं मान बैठता हो, अपने आप को ये शरीर समझता है, जो अपनी पत्नी तथा अपने परिवार को स्थायी रूप से अपना मानता है। कहाँ स्थायी रूप से पत्नी और बच्चे अपने, थोड़े समय के लिए, लेकिन मूर्ख लोग नहीं समझते। अपनी स्थायी हमें एक दिन फिर सब छोड़ना पड़ता है तो बड़ा कष्ट होता है। जो मिट्टी की प्रतिमा या अपनी जन्मभूमि को पूज्य मानता है, मिट्टी की प्रतिमा या जन्मभूमि को पूज्य मानता है, या जो तीर्थ स्थल को केवल जल का स्थान मानता है, किंतु जो आध्यात्मिक ज्ञान में उन्नत व्यक्तियों के साथ अपना कुछ संबंध नहीं देखता, उनसे कुछ अपनेपन का अनुभव नहीं करता, उनकी पूजा नहीं करता अथवा उनके दर्शन तक नहीं करता, ऐसे व्यक्ति गाय या गधे से अच्छे नहीं हैं। वो साहब है गो खरा, गो कहते हैं गाय को, पशु है वो, खर कहते हैं गधे को।
तो हमें इस अपने शरीर, सारी बीमारियां यहीं से शुरू होती हैं। शरीर और मेरे शरीर का, वो आपने मेरा सबके सामने अपमान कर दिया, आप मेरे को डांट रहे थे उसके सामने, क्यों? मैंने अपने आप को शरीर समझा है। क्यों दूसरे के सामने नहीं डांटना? अरे तू ये शरीर ही नहीं है तेरा, चाहे पुरुष है या तू स्त्री है, कुछ तू, तू तो जीवात्मा है। ये शरीर थोड़ी अवधि के लिए तेरे को मिला है, परम पिता से मिलने के लिए, भगवान को मिलने के लिए। ये शरीर तेरे को और किसी काम के लिए नहीं भगवान ने दिया गया, तू उनको मिले इसलिए ये शरीर तेरे को दे रखा है भगवान ने। पर तू इतना खाने पीने सोने में, इंद्रियों के तर्पण में खो गया, तो ऐसा जब किया हमने, शरीर का दुरुपयोग किया, तो मन दूषित हो गया, बुद्धि दूषित हो गई, फिर पशु के समान बन गए हम, गाय या गधे के समान। ये भगवान की शिक्षा है कुरुक्षेत्र के युद्ध स्थल में। तो हम सबको ये शिक्षा जीवन में धारण करनी है। जैसे कि मैं गुरु कृपा से और गौर राधा कृष्ण की कृपा से कई बार कहता हूँ, क्योंकि हम सबने एक बहुत बड़ी परीक्षा में बैठना है। परीक्षा कौन सी? संसार से जाने की। मैंने भी, आपने भी, इसने भी, उसने भी, सबने बैठना है। उस परीक्षा की तैयारी है अपनी भावना का परिवर्तन, बस अपनी दोष दृष्टि समाप्त करना, अपनी दृष्टि को अच्छी करना। अगर मेरे में दोष दृष्टि है तो मुझे सब जगह दोष ही दोष दिखेगा। जो पिछले सत्संग में आ रहा था कि हर आदमी पूरी हर बार हर, मतलब पूरी तरह बुरा भी नहीं होता, उसमें भी कुछ गुण होंगे। पहले सत्संग में ये prabhupada जी के उसमें था। लेकिन हमारी दोष दृष्टि निपुण है दोषों को निकालने में। दोष ढूंढ ही लेगा कोई ना कोई। तो वो दोष जब कोई ढूंढता है, वो दोष उसमें आ जाते हैं और उसकी देहात्मिक बुद्धि बन जाती है, अहंकार आ जाता है, बुद्धि काम नहीं करती। थोड़े बहुत श्लोक उच्चारण कर दिए, उससे क्या होता है? दूषित पन जो है, प्रदूषण नहीं गया। तो ये श्लोक दसम स्कंद का आठवां अध्याय तेरहवां श्लोक याद रखो सारे। ये परमपिता के मुखारबिंद से उच्चारण हुआ है। और यहाँ पर prabhupada भगवान के सच्चे भक्त भी यही समझा रहे हैं। सच्चे भक्त कौन है? जो भगवान की वाणी को यथारूप में लोगों के आगे रखते हैं, भगवान की वाणी का परिवर्तन नहीं करते। अरे भाई, जो परिवर्तन करते हैं क्या गलती करते हैं भाई? हर व्यक्ति में, हम में, मेरे में, आप में, इनमें, उनमें चार दोष हैं। चार दोषों को याद रखो। पहला दोष, हम गलती करते हैं, ठीक है? मुंह सरे लाओ, ठीक तरह से बैठो, ठीक है? हाँ, बोलना है। दूसरा दोष ये है, हमारी इंद्रियें अपूर्ण हैं, ठीक है? कैसे? जैसे मेरी आंखें सूरज को एक थाली जितना देखती हैं, सूरज थाली जितने हैं, बोलो, इस पृथ्वी से कई गुना बड़े हैं, बहुत बड़ा उनका लोक है, पूरा सूर्य लोक है। इंद्रिय अपूर्ण है। सब सहमत है ऐसे नहीं? हाँ, ऐसे बोलने का है। तीसरा दोष हमें क्या है? हम अविद्या में हैं, अज्ञानता में हैं। तीसरा दोष नहीं, तीसरा दोष आगे पीछे भी हो जाए कोई चिंता नहीं, अविद्या में है हम, अज्ञानता में। किसी को पूछो तुम कौन हो, वो कहेगा मैं रामलाल हूँ, मैं jammu का रहने वाला हूँ, मेरी दो लड़के हैं, एक लड़की है, मेरी फैक्ट्री है। अपने आप को शरीर से संबोधित करेगा, पर वो शरीर है ही नहीं। रामलाल कब तक है शरीर में? थोड़े समय के लिए। आत्मा जब शरीर को छोड़ देगी, रामलाल का शरीर जो है वो अग्नि को अर्पण कर दिया जाएगा। अभी एक हमारे बड़े अच्छे जान पहचान वाले अच्छी आत्मा है, को पता नहीं तीस साल उनके घर में सत्संग हुआ था, तो उनको एकादशी के दिन उनका शरीर छूटा, एकादशी प्राप्त हुई उनको। एकादशी के दिन शरीर छूटना बड़ा शुभ है। पर अगर कोई भक्त बन जाता है, किसी भी दिन उसका शरीर छूटता है तो उसके लिए अच्छा ही है, क्योंकि वो सदा भगवान के साथ रहते हैं भक्त, जैसे prabhupada जी। अभी जैसे एक बात और prabhupada जी ने कही है कि जब आम आदमी, संसारी लोग प्रयास ये रहता भी इनकी मुक्ति हो, पर कर्म उल्टे सीधे किए होंगे तो कैसे भगवत प्राप्ति होगी, मुक्ति कैसे होगी?
तो उनको चारपाई पर नहीं मारने दिया जाता, उतार दिया जाता है नीचे। नीचे गोबर का लेपन, गोबर शुद्ध है, मुंह में गंगा जल डाला जाता है, तुलसी दल डाला जाता है, नाम सुनाया जाता है, भाई इसका आखिर में कल्याण हो जाए। पर prabhupada कहते थे जो वैष्णव हैं, prabhupada जी जैसे वैष्णव महान, कोई नहीं, चारपाई पर भी हैं, वहाँ चारपाई पर लेटे लेटे वो शरीर त्यागते हैं तो धाम में जाते हैं, क्योंकि वो हर समय उनके ध्यान में लगे हैं, भगवान के ध्यान में है। एक वैष्णव ने कहा है वैष्णव के लिए, तो मार हृदय सदा गोविंद विश्राम, गोविंद कोहिने मोरा वैष्णव प्राण। नरोत्तम ठाकुर ने कहा आपके हृदय में गोविंद रहते हैं, और गोविंद भी कहते हैं मैं वैष्णवों के हृदय में रहता हूं, वैष्णव मेरे हृदय में रहते हैं। हम गोविंद के हृदय में और गोविंद हमारे हृदय में। जब हम क्या क्या कह रहे हैं अंदर गो अंदर सुनाई देता है नहीं, नहीं इधर से ही चला जा, नहीं उधर से जा फिर। तो जब भक्त गोविंद का चिंतन करते हैं ना, तो गोविंद भी अपने भक्त का चिंतन करते हैं, ऐसी बात नहीं है, दोनों तरफ बात है। तो मार हृदय सदा गोविंद विश्राम, गोविंद भक्तों के हृदय में विश्राम करते हैं। ये नरोत्तम ठाकुर कह रहे हैं। गोविंद कहे ने मोरा वैष्णव प्राण, गोविंद कहते हैं वैष्णव मेरे प्राण हैं। जो सच्चे वैष्णव हैं वो भगवान के प्राण बन जाते हैं, जैसे prabhupada जी थे। तो वैष्णव को कोई कष्ट भी लगता है उसको कष्ट नहीं मानते। हम जब तक वैष्णव नहीं मानते थोड़ा सा कष्ट लगेगा हम चिल्लाना शुरू कर देंगे, वो मेरे ही कर्मों का फल है, प्रयास है। अभी घुटनों की बीमारी लगी है मेरे को, मेरे ही कोई कर्म है जिसके कारण घुटनों में तकलीफ है। कर्म करते तो मैंने सोचा नहीं होगा, अभी जब भगवान दंड दे रहे हैं तो अभी क्यों सोचूं मैं, ठीक है प्रभु मेरे ही कर्म हैं, मुझे सहनशीलता दो। अभी जैसे एक आदमी का मैं उदाहरण देता हूं आपको, ये गुजरात की बात है। गुजरात के एक प्रवक्ता ने बताया, तब वो अफ्रीका में आया था, उसने बताया कि एक व्यक्ति घर से बहुत दुखी हो गया, दुखी हो गया। सब वैसे तो सभी दुखी ही हैं, कोई सुखी नहीं है, लेकिन मूर्ख लोग नहीं समझते। मूर्ख जो हैं दुख में ही सुख मानते हैं। जैसे कि शराबी जो है वो गंदी नाली में पड़ा है, शराब का नशा उसमें है, वो सोचता मैं बड़ा आनंद ले रहा हूं, नशे में है। गंदी नाली में जहां मल मूत्र है, ऐसे मैंने एक आदमी को देखा था, सफेद कपड़े पहने हैं उसने और शराब पी है, गंदी नाली में पड़ा हुआ, सारे कपड़े गंदी नाली का गंध उसके शरीर पर लगा हुआ, उसको कोई होश नहीं है। तो prabhupada कहते थे, drunkard lying in a gutter thinking that he is enjoying. यहां कोई सुख नहीं है, सुख का भ्रम है। जैसे मृग को रेत में पानी का भ्रम हो जाता है। हम इस संसार में सुख की खोज करते करते प्राणों का अंत हो जाता है, मेरा प्राण अंत हो जाते हैं। जैसे मृग तृष्णा, गर्मियों के दिन हैं, मृग को बड़ी प्यास लगी है, पशु है, वो कहाँ है? रेत के अंदर। पशु है, उसको अकल नहीं है, रेत में चारों तरफ नजर डालता है, पानी खोज रहा है रेत में। होता क्या है, दूर से उसको रेत जो है वो चमकती हुई दिखाई देती है, रेत चमकती हुई दिखाई देती है उसको। वो सोचता है पानी है, वो भागता है उसकी तरफ, पास पहुंचता कुछ भी नहीं, वो तो रेत ही थी उधर। कई बार हमें भी अनुभव होता है, हम जब गाड़ी में बैठे होते हैं, कार में, सड़क के दूर पानी जैसा दिखाई देता है, कार जब पास पहुंचती है कुछ भी नहीं। मैंने तो देखा, आप में से भी किसी को ऐसा अनुभव होगा, तेरे को हुआ ऐसा? हाँ, जोर से बोलो। तो मृग एक जगह पानी नहीं मिला, फिर खड़ा होकर पानी वहीं ढूंढता है। अरे मूर्ख पशु है ना, अकल नहीं है उसको। फिर उसी रेत में पानी खोज रहा है, दूसरी तरफ वैसे ही पानी दिखता है उसको, वहां भागता है, पास पहुंचता कुछ नहीं। फिर वहीं तीसरी जगह, चौथी जगह, ऐसे भाग भाग कर उसके प्राण निकल, शरीर का पानी खत्म हो जाता है और वो वहां मर जाता है।
प्रिय बंधुओं व माताओं, इंटरनेट में सुनने वालों, यही गति हमारी है। हम इस दुख रूपी संसार में सुख की खोज कर रहे हैं, इसमें सुख नहीं है। इस संसार को परमपिता ने क्या घोषित किया है? इसको घोषित किया है माम उपेत्या पुनर्जन्म दुखालयम शाश्वतम। जो जन्मा है उसकी मृत्यु होगी और ये संसार दुखों का घर है, इसमें सुख नहीं है। लेकिन फिर भी मूर्ख लोग इसमें सुख ढूंढ रहे हैं। मूर्ख है, बुद्धि मलिन हो गई है, पैसा इकट्ठा कर रहे हैं, औरतों के चक्कर में पड़े हुए हैं। जितना ज्यादा औरतों का चक्कर है उतनी बीमारी है, उतने रोग। अभी देखो एक बीमारी अमेरिका में है, एड्स कहते हैं उसको। वो एड्स बीमारी का कोई इलाज नहीं है, वो औरतों के चक्कर में वो बीमारी पैदा होती है। कई औरतों का संग करने से ऐसी बीमारी पैदा होती है। एड्स जिसको होगी उसको मरना ही मरना। फिर औरतों की भी हो जाती है, मर्दों को भी हो जाती है। वहां पर बड़ी आम बीमारी है अमेरिका में, एड्स एक ऐसी बीमारी है। तो ये दुखों के घर में हम सुख की खोज कर रहे हैं और बीमारियों के घर बन जाते हैं, रोगों के घर बन जाते हैं। और हम तो संसार में आए थे, मेरे पीछे बोलो, आया था हरि भजन को। किस लिए आया था? लेकिन हुआ क्या? मीठे लागे दाम, दाम मतलब पैसा। हुआ क्या? दुविधा में दोनों गए, माया मिली ना राम। जब पैसे के चक्कर में पड़े, दुविधा में पड़ गए। जितना ज्यादा जिसके पास पैसा है उतना ज्यादा वो परेशान है, उतना ज्यादा वो दुखी है, पैसे की चिंता है उसको। हम जब छोटे थे तो गर्मियों के थे ना, बाहर सोए हुए थे, तो सेठ जी ने विजिट किया। सेठ श्री से पिताजी की जान पहचान के थे, तो सेठ जी लोगों से पैसे गराई करते हैं, जो उगरानी करते हैं, सामान सप्लाई किया है उन्होंने, तो वो नोटों का थैला पिताजी को दे देते थे। लाख दो लाख नोट उसमें जितने भी हैं, दस हजार बीस हजार।
तो रात को वो भी सोए थे, वो उठ के चक्कर लगा रहे हैं। मैं डर गया, मैंने कहा भूत रात को कौन चक्कर लगा रहे हैं, भूत भूत। तो पिताजी कहते हैं नहीं ये चुप करके सो रहा, ये सेठ जी हैं। मैं मैंने क्यों रात को सेठ जी चक्कर लगा दे? कहते पैसे वालों को सुख कहाँ है, पैसे वाला बस पंजाबी में कहते घुमन केरी, एक चक्कर में पड़ा सोचता रहता, उससे लेने हैं उससे देने हैं, ये करना, पैसा कोई सुख थोड़ा दे सकता है। वो शंकर भगवान का श्लोक दे दो भाई। महादेव ने क्या कहा है? भज गोविंदम भज गोविंदम गोविंदम भज मूढ़ मते। उनतीसवां श्लोक याद रखो। अर्थमनर्थम भावय नित्यम अर्थमनर्थ भाव नास्ति तथा सुख लेशा सत्यम नास्ति तथा सुख। पुत्रदपि धन भाजम भीति पुत्रदपि धन भाजम सर्वत्र एषा विहिता रीति सर्वत्र एषा विहिता रीति। भज गोविंदम भज गोविंदम गोविंदम भज मूढ़मते भज गोविंदम। ये आदि शंकराचार्य शंकर भगवान के जो अवतार थे, बोलो आदि शंकराचार्य भगवान की, जो शंकर के अवतार थे वो क्या कह रहे हैं? शंकर भगवान कह रहे हैं सर्वदा इसका ध्यान रखो, सर्वदा हमेशा के लिए इसका ध्यान रखो कि धन विपत्ति का मूल है, धन विपत्तियों की जड़ है। सत्य यही है, यही सच्चाई है। अरे शंकर भगवान परम वैष्णव हैं। भागवत के ग्यारहवें स्कंद में है, निमंगा नाम यथा गंगा देवानाम अच्युतो यथा वैष्णवानाम यथा शंभो पुराणानाम इदम तथा। जो नदियां समुद्र की ओर बहती हैं उनमें गंगा सर्वश्रेष्ठ है, भगवान के चरणों का चरणोदक। निमंगा नाम यथा गंगा देवानाम अच्युतो यथा, तैतीस करोड़ देवता में सबसे श्रेष्ठ श्री कृष्ण भगवान है। वैष्णवानाम यथा शंभु, और वैष्णव में शंकर भगवान सर्वश्रेष्ठ हैं। हम वैष्णव बनने का प्रयास कर रहे हैं और शंकर सर्वश्रेष्ठ वैष्णव हैं, उनसे बड़ा कोई वैष्णव नहीं है। वैष्णवानाम यथा शंभु पुराना नाम इदम तथा। अठारह पुराण हैं, उनमें भागवत पुराण सर्वश्रेष्ठ।
तो सर्वश्रेष्ठ वैष्णव क्या कह रहे हैं? सत्य यही है कि धन जो है इसका ध्यान रखो, सर्वदा इसका ध्यान रखो। विपत्ति, दुखों का, दोषों का ये जड़ है। यही सत्य है कि उससे कभी कोई सुख मिलने वाला नहीं है। पैसे से किसी को सुख मिलने वाला नहीं है। आपको पता है कि जो बड़े पैसे वाले उनको नींद ही नहीं आती बेचारों को, सो ही नहीं सकते। नींद वैसे मेरे को भी नहीं आती, पर पर मेरे पास तो पैसे हैं नहीं भाई, मैं तो भीख मांगने वाला हूँ, गरीब आदमी हूँ। जो कुछ मुझे कोई देता मेरे को कौन देगा? ये भगवान के नाम को दे रहा है, prabhupada जी के नाम को दे रहा है, वो सब उनकी सेवा में जाता है। ठीक है माता जी? नहीं जोर से बोलो। ठीक है, क्योंकि माता लक्ष्मी है ना, ध्यान रखती है ये कुंती माता। तो कहीं हम भूल गए देने के लिए, कहते मेरे को दिए नहीं वो पैसे, आपको वहां से मिले थे। मैंने लाओ माता जी, भूल गए थे हम। तो फिर भी नींद नहीं आती, ये भी कृपा ही है भगवान की। एक बार एक व्यक्ति ने prabhupada जी को कहा, prabhupada मुझे रात को नींद नहीं आती। prabhupada कहते तू तो बहुत भाग्यशाली है। कहते क्या भाग्यशाली, नींद नहीं आती मेरे को? कहते लोग भजन, भजन करना चाहते हैं, जप करना चाहते हैं, उनको इतनी नींद आती है, जप ही नहीं होता। तुम्हें नींद नहीं आती, उठ के जप करो बैठ के बस, और क्या है। ये prabhupada जी के शब्द हैं। तो सत्य यही है कि उससे कभी कोई सुख मिलने वाला नहीं है, पैसे से, याद रखो। धनी व्यक्ति को अपने पुत्र से भी खतरा है। धन की यही रीति सब जगह है। इसलिए गोविंद को भजो, गोविंद को भजो, गोविंद को ही भजो। एक व्यक्ति हमारे संपर्क में आया था इलाहाबाद में, कहते आपसे दीक्षा लेनी है। मैंने मेरे ख्याल में दीक्षा पता नहीं दी थी हमने, दी थी उसको, नहीं नहीं दी थी,
उनको
दी थी जगदीश ढींगर को, नहीं दी थी।
वो जगदीश ढींगर नहीं थे, वो कृष्ण नारायण ढींगर, वो कृष्ण नारायण ढींगर थे।
कृष्ण राय, हाँ। माता जी की स्मरण शक्ति बड़ी तेज है, मैं बूढ़ा हो गया अभी, मेरी स्मरण शक्ति गड़बड़ है। कृष्ण राय ढींगर
उनका याद रहता है, उनका याद रहता है।
हैं,
उनके यहाँ बड़ा विचित्र सा था,
धीरे धीरे बोलो।
उनके यहाँ सब कुछ बड़ा विचित्र सा था।
हाँ
अगर प्रसाद बनाते समय आपने एक इलायची।
ज़्यादा डाल दे तो चिल्लाने लगे।
एक
इलायची ज़्यादा डाल दी तो चिल्लाने लगे।
अच्छा, और कृष्ण राय जी जो इलाहाबाद में थे,
क्यों जब दो बर्तन छूट गए थे उनके मांजे नहीं थे तो उन्होंने मुझे गाड़ी से उतरवाया कि ये बर्तन मांज के जाओ।
<laughs> ये मैं पहली बार सुन रहा हूँ, आपने कभी बताया नहीं मेरे को,
मामू और सुदर्शन जी को पता है।
मुझे नहीं बताया आपने। तो यही कृष्ण राय ढींगर जी मिले हमको, कहते मैंने आपसे दीक्षा लेनी है, बड़ा पैसा था इनके पास। तो कहते हैं मैं कब आने के लिए कहा था?
एक हफ्ते के बाद।
एक हफ्ते में, एक हफ्ते में आ जाऊंगा, तो मैं ही नहीं, अब यहीं रहना है, आपके ashram में bhajan करना है। कुंती माता ने कहा ठीक है आइए। तो मैं दिल्ली एयरपोर्ट पे था, कहीं जा रहा था, तो एक बालिका, सियानी बड़ी बालिका, मेरे पास आके रोने लगी। मैंने कहा माता क्यों रो रही हो तुम, कौन हो तुम? कहती है आपके शिष्य कृष्ण राय ढींगर की मैं बेटी हूं। क्यों रो रही हो? कहते मेरे पिताजी का देहांत हो गया। फोन किया मैं यहां आऊंगा, देहांत कैसे हुआ, उनका बीमार हो गए। तो एम्बुलेंस बुलाई, उनको ऑक्सीजन चढ़ाई गई नाक में, ऑक्सीजन की कमी हो गई होगी, तो उनको ऑक्सीजन चढ़ा के तो हॉस्पिटल ले जा रहे थे। तो उनका बेटा साथ में बैठा था, उसने सारी ऑक्सीजन की नलियां नुलियां खींच दी, <laughs> मार दिया, गाड़ी में ही मार दिया, एम्बुलेंस में ही बाप को मार दिया, प्रॉपर्टी संभालने के लिए। वही शंकर भगवान कहते हैं धनी व्यक्ति को अपने पुत्र से भी खतरा है, धन की यही रीति सब जगह है, इसलिए गोविंद को भजो, गोविंद को भजो, गोविंद को ही भजो, और किसी को नहीं भजना। तो prabhupada जी कह रहे हैं यहां पर, वैष्णव कभी अपने आप को श्रेष्ठ नहीं कहेगा, वह कहेगा कि वह सबसे अधम है, सबसे नीचे है। यही यदि वह कहता है कि वह श्रेष्ठ है तो वास्तव में वह श्रेष्ठ नहीं है। देखो, भक्ति राज्य में प्रवेश करने के लिए विनम्रता की बड़ी आवश्यकता है। अगर विनम्रता नहीं है तो भक्ति राज्य में हम प्रवेश नहीं कर सकते। अगर हमें अहंकार है तो भैया फिर यमदूतों से पाला पड़ेगा। अगर भक्ति राज्य में प्रवेश हो गया तो फिर विष्णु दूत मिलेंगे, यमदूत नहीं मिलेंगे।
जिन्हें यमदूत मिलते हैं, कई बार आपको बताया है, उनका शरीर अकड़ जाता है। पहले भी ये चर्चा हुई थी। यमदूतों का शरीर इतना डरावना है, वो आत्मा घबरा जाती है, तो उसकी घबराहट से यमदूतों को देखने मात्र से शरीर अकड़ जाता है और प्राण निकल जाते हैं। मलमूत्र के रास्ते से प्राण निकलते हैं। यमदूत उस आत्मा को यम पाश में बांध करके घसीटते हुए ले जाते हैं। तो भक्ति राज्य में प्रवेश करने के लिए विनम्र बनना पड़ेगा। हमारे एक रघुनाथ दास गोस्वामी थे, एक राजा के ही बेटे थे, इतना धन था, पर किसी चीज से उनका वो नहीं, रुचि नहीं थी। वो अपने, उनके ताया थे हिरण्य मजुमदार और पिता थे गोविंद मजुमदार, हिरण्य मजुमदार, गोविंद मजुमदार। दोनों की, दोनों भाइयों की एकमात्र संतान। बड़े भाई के यहाँ बच्चे नहीं थे तो छोटे के बच्चों को अपना उसने मान रखा था। लेकिन ये रघुनाथ दास गोस्वामी ये कैसे थे? इनकी माता एक दिन कहती है इनके पिता को, कहते मेरा पुत्र बार बार भागता है। कहाँ भागते थे वो? चैतन्य महाप्रभु के पास जाने के लिए। वो भक्त थे, वो भक्त आत्मा थे। चला गया तो मैं कैसे जीऊंगी? prabhupada बता रहे हैं। तो गोविंद जी कहते हैं, गोविंद मजुमदार कहते हैं, मूर्ख स्त्री, हाँ माँ ने कहा इसके पाँव में जंजीरें डाल दो, ये भागे नहीं, भाग जाता, भाग गया तो मैं कैसे जीऊंगी, मर जाऊंगी मैं, एक ही पुत्र है मेरा। तो तब गोविंद जी ने कहा, मूर्ख स्त्री, इसको हम रख सकेंगे? हम नहीं रख सकेंगे। मैंने इतनी बड़ी जंजीरें इसके पाँव में डाल रखी हैं, इतनी सुंदर लड़की से इसकी शादी की है जो अप्सरा के समान सुंदर है, ये उसकी तरफ देखता भी नहीं है, हम नहीं इसको रख सकेंगे, ये चला जाएगा। आकर वो निकल गए घर से। और बहुत बड़े छह गोस्वामियों में एक हैं। सबसे पहले srila रूप, फिर सनातन, रघुनाथ भट्ट, रघुनाथ दास, जीव और गोपाल भट्ट, छह गोस्वामी। इनकी शिक्षाओं पे, इनके चरण चिन्हों पे हम चलने का प्रयास करते हैं। छह गोस्वामियों में एक रघुनाथ दास गोस्वामी भी थे।
इतने महान थे, इनका किसी चीज से नहीं सरोकार नहीं था, केवल चैतन्य चरण। इतनी लगन इनके मन में लगी थी कि हर समय भगवान को ये, तो इतने विनम्र थे, इनको लोग राजा कहते थे, राजा, राजा के ही बेटे थे। तो रोज ये एक हजार आठ बार प्रणाम करते थे। कहते मुझे सब राजा कहते हैं, मुझ में बड़ा अहंकार है। पर अहंकार बिल्कुल नहीं था इनमें, अहंकार का लेश मात्र नहीं था। खाते क्या थे? एक दिन कुछ नहीं, एक दिन लस्सी का इतना गिलास पीना, बस भजन करते थे। तीन लाख नाम रोज का जपते थे, बस जपते नाम ही जपते रहते थे। ऐसी महान आत्माएं थी ये। छह गोस्वामियों में एक ये थे रघुनाथ दास गोस्वामी। सारे महान थे, रूप सनातन, रघुनाथ भट्ट, रघुनाथ दास, जीव गोपाल भट्ट, सब बड़े महान थे। नाना शास्त्र विचार नेक निपुणो सद्धर्म संस्थापको, लोका नाम हितकारिणे त्रिभुवने मन्यो शरण्या करो। राधा कृष्ण पदार बिंद भजना नंदे न माताली को बंदे रूप सनातना रघु जगो श्री जीव गोपाल को। मैं srila रूप गोस्वामी, srila सनातन गोस्वामी, srila रघुनाथ भट्ट गोस्वामी, srila रघुनाथ दास गोस्वामी, srila जीव गोस्वामी, srila गोपाल भट्ट गोस्वामियों के श्री चरणों में सादर प्रणाम करता हूँ, जो समस्त शास्त्रों का आलोचनात्मक अध्ययन करने में परम, परम निपुण थे और इस तरह वह तीनों लोकों में समादृत थे और शरण लेने के योग्य थे, क्योंकि गोपी भाग में निबन रहकर सदा श्री श्री राधा कृष्ण की दिव्य प्रेमा भक्ति में लगे रहते थे। ये छह गोस्वामी बड़ी महान आत्माएं हुई। इन सब की कृपा हमको चाहिए। इन्होंने बहुत सारे ग्रंथ लिखे। prabhupada जी एक ग्रंथ srila रूप गोस्वामी prabhupada ने लिखा, भक्ति रसामृत सिंधु, बहुत सारे ग्रंथ लिखे। उसका अनुवाद prabhupada जी ने पहले अंग्रेजी में किया, फिर वो उसका हिंदी भी अनुवाद है। srila रघुनाथ दास गोस्वामी ने एक ग्रंथ लिखा, मना शिक्षा, अपने मन को शिक्षा दे रहे हैं, बड़ा सुंदर ग्रंथ है। उसमें क्या लिखा उन्होंने? हे मेरे मन, तूने विषय विकारों का तो त्याग कर दिया है, पर तू मान सम्मान का त्याग कर सका? मान सम्मान का त्याग किया तूने नहीं। मान सम्मान हमको चाहिए, ये शरीर के स्तर पर है। भाइयों व माताओं, हम ये शरीर ही नहीं है।
कई वैष्णवों की कथाएं आती हैं, उनको लोग गाली देते थे, हाँ, धन्यवाद, आपने मेरा अहंकार दूर कर दिया। बड़ी बड़ी सुंदर कथाएं आती हैं वैष्णवों की। एक वैष्णव कथा पढ़ी जा रही थी, वो रोटी मांग लेते थे बेचारे, उनको जहां रोज तू आके आ जाता मांगने के लिए, अच्छा मेरे गोविंद की इच्छा नहीं है आज मैं खाऊं, गोविंद का ही तो सर्वत्र कंट्रोल है, रोटी नहीं दी तो नहीं खाया, भजन करते रहे। वैष्णवों का ही जीवन है और वैष्णव बनना ही सर्वोत्तम है। और ये भी याद रखना चाहिए, वैष्णव बनना इतना आसान नहीं है। भेष बदलने से, नाम बदलने से कोई वैष्णव नहीं बन जाता। एक बार दो विदेशी भक्त आपस में झगड़ा कर रहे थे, झगड़ा कर रहे थे तो एक दूसरे को कहता है, you cannot offend a Vaishnava, तुम वैष्णव के प्रति अपराध नहीं कर सकते। तो prabhupada वहां पर एकदम पहुंच गए। prabhupada ने कहा, you claim that you are Vaishnava, to be Vaishnava is very rare. तुम अपने आप को समझते हो तुम वैष्णव हो, वैष्णव बनना बड़ी दूर की बात है, बहुत दूर की बात है। पर हमने वैष्णव बने बिना कल्याण भी नहीं है, वैष्णव बनना ही पड़ेगा। इस जन्म में बन गए तो अच्छा है, नहीं तो पता नहीं कितने जन्म लेने पड़ेंगे, कितनी बार माँ के घर में आना पड़ेगा, पता नहीं कितनी योनियों में जाना पड़ेगा। मौका इन महापुरुष ने, prabhupada ने दिया है। पहले भगवान ने स्वयं ये आंदोलन शुरू किया, फिर कई आचार्य प्रकट हुए, उन्होंने इसको बनाए रखने की कोशिश की, फिर ये prabhupada जी को भेज दिया भगवान ने, गोलोक धाम से जाओ, लोगों को मौका दो, लोग नरकों में जा रहे हैं, पुनः कैसी आसानी से वैष्णव बना जाएगा। इन्होंने शास्त्र की बातों को बड़े ही सूक्ष्म रूप से, सादे भाव से लिख दिया। और वैष्णव बने बिना कल्याण नहीं है। स्त्री वैष्णवी, पुरुष वैष्णव। माताओं को भी वैष्णव बनना है, शरीर के स्तर से ऊपर उठना है, आत्मा के स्तर पर आना है। मान अपमान शरीर का है, आत्मा का मान अपमान नहीं है। आत्मा तो अजर अमर अविनाशी है, परमात्मा की है। कर्मों के अनुसार आत्मा इस शरीर में आई है और अभी आत्मा को इस शरीर के द्वारा आवागमन के चक्र से मुक्त करना है। तो prabhupada कहते हैं, यदि वह कहता है कि वह श्रेष्ठ है, तो वास्तव में वह श्रेष्ठ नहीं है। वैष्णव कभी भी अपने आप को श्रेष्ठ नहीं कहेगा। हम जो वैष्णव नहीं, हम अपने आप को श्रेष्ठ कहते हैं कि मैं महान हूं, पर ये रोग है, prabhupada कृपा से ये रोग हमारे अंदर से जाएगा। उनकी सेवा में अगर हम लगे रहे, उनके चरण चिन्हों पर चले, पुस्तकों का वितरण करते रहे, जप करते रहे, निष्काम सेवा करते रहे, पुरुष भी स्त्रियां भी, तो हमारा मंगल जरूर हो सकता है। अगर ऐसे सतर्क नहीं रहे, सतर्कता से काम नहीं लिया, वैष्णव नहीं बने, तो कल्याण नहीं है। बोलो परम वैष्णव srila prabhupada की, बोलो कली पावन अवतार गौर निताय द्वैताचार्य गदाधर श्रीवास ठाकुर की, बोलो पंच तत्व की, बोलो मोर मुकुट बंसी वाले की, बोलो गौर राधा कृष्ण भगवान की, बोलो सीताराम लक्ष्मण हनुमान की, बोलो नृसिंहदेव प्रहलाद महाराज की, बोलो जगन्नाथ बलदेव सुभद्रा माता की। hare krishna. तो सभी का धन्यवाद। कोई प्रश्न हो तो आप लोग पूछ सकते हैं।
शीतल माता सूरत से। हमारे प्यारे पतित पावन गुरु महाराज जी के चरणों में कोटि कोटि दंडवत प्रणाम। गुरु महाराज जी, आपके दर्शन, आपके प्रवचन, आपकी हर चीज़ हम सभी के लिए भगवान के आशीर्वाद हैं। गुरु महाराज जी, मैं कलयुग का पापी अज्ञानी जीव, मंद बुद्धि मंद भागी, आयुष का भी पता नहीं कब खत्म हो जाए, माया का घेरा और ऊपर से जन्म जन्म के पापों का बोझ जो पता नहीं कब पतन की ओर ले जाए। गुरु महाराज जी, इतनी प्रतिकूलताओं के बाद भी जीवन में अगर कोई अच्छी बात है तो वह सिर्फ यही है कि आप सच्चे संत का आसरा है। जन्म मृत्यु के चक्र से निकलने का एकमात्र सहारा आप ही हैं। मैं बहुत कमज़ोर और पापी जीव हूँ, लेकिन आप सबसे ज़्यादा शक्तिशाली हैं। आप कुछ भी करने के लिए समर्थ हैं। आप अंतर्यामी भी हैं। जब जब जीवन में मैं दुविधा में पड़ी, आपने किसी न किसी रूप में हमेशा मेरा मार्गदर्शन किया। गुरु महाराज जी, आपसे मिले इतने साल हो गए, लेकिन आपके जैसा करुणामयी और कोमल हृदय और कोई नहीं देखा। यदि कोई आपका एक बार दर्शन करे तो उसका जीवन सफल हो जाए, और मुझे तो आप साक्षात गुरु के रूप में मिले हैं। आप जैसे सच्चे संत मिलने पर भी अगर मैं अपना जीवन सार्थक न कर सकूं तो गलती मेरी ही होगी, और ऐसी गलती मैं जीवन में कभी नहीं करूं, ऐसा आशीर्वाद दो। गुरु महाराज जी, मुझे और मेरे पूरे परिवार को एकमात्र आपका ही सहारा है। आपकी पतित बेटी शीतल।
मेरी शुभकामनाएं शीतल माता तुम्हारे साथ में है। गुरुदेव prabhupada गौर निताय पंचतत्व राधा कृष्ण तेरे पर कृपा करें, तेरे को शुद्ध भक्ति का दान दें और तुम अपने जन्म को सफल करो।
मनुदास प्रभु कनाडा से, hare krishna गुरु महाराज,
एक मिनट, हाँ बोलो।
दंडवत प्रणाम at your lotus feet. I will appreciate if you can tell what is that we have to learn from corona pandemic in which all worshipping places like temples, churches are closed. Even in our temple, we are able to do only 3 offerings instead of 6 due to lack of pujaris. No visitors, complete lockdown. कृपया ज्ञान दीजिए महाराज।
ऐसा है मनुदास, ये हमारे ही कर्म है, जो बीमारी है ना, हमारे कर्म हैं। हम लोग विषयों को भोगने में लगे हुए हैं। चाइना ने ये बीमारी दी है सारी दुनिया को। वो चाइनीज लोग ऐसे हैं कि वो जिंदा चीज़ों को, जैसे जिंदा पशुओं को तड़फा तड़फा कर मार कर खाते हैं, बुरी हालत है उनकी। तो ये हमारे ही कर्म है। कोरोना जो बीमारी लगी है ना, हमारे कर्म है। और लोग जो मर रहे हैं कर्मों के अनुसार मर रहे हैं। ऐसे कुछ नहीं होता। करते बुरा कर्म करते समय तो हम नहीं सोचते। जैसे एक दोहा है बड़ा सुंदर, करनी करत क्यों डरत, क्यों करके पछताए, भोए पेड़ बबूल के तो आम कहाँ से खाए। जब बुरा कर्म करते समय हम नहीं सोचते, जब उसका दंड मिलता है फिर हम सोचते हैं क्यों ऐसा हो रहा है। मनुदास जी हमारे ही कर्म हैं, हमारे कर्मों का फल हमको मिल रहा है। किसी का कोई दोष नहीं इसमें, कर्मों का दोष है। देखो तुम्हारे कनाडा में भी मांसाहार कितना है, लोग दुष्कर्म कितने करते हैं, अवैध स्त्री संग, अवैध पुरुष संग कितना होता है। ये सब बुरे कर्म है। चार मांसाहार, मदिरापान, व्यभिचार और जुआ, ये चारों चीजें तुम्हारे देश में कितनी ज्यादा हैं। तो फिर परिणाम इसका यही होगा और क्या होगा। hare krishna.
उत्सव आनंद amritsar से, hare krishna गुरु महाराज जी के चरणों में दंडवत प्रणाम।
महाराज जी, आपके और prabhupada जी की आशीर्वाद से amritsar में भी बुक डिस्ट्रीब्यूशन हो रहा है। मंदिर के सारे भक्त बुक डिस्ट्रीब्यूशन में जाते हैं, मैं भी जाता हूँ। मुझे इतना आनंद कभी नहीं आया बुक डिस्ट्रीब्यूशन में जितना इस बार आ रहा है। मेरी क्या औकात है बुक डिस्ट्रीब्यूशन करने की, परंतु ये सब आपके प्रवचनों में से एनर्जी आती है। lecture सुनने के बाद अपने आप मन करने लगता है बुक डिस्ट्रीब्यूशन में जाने का। गुरु महाराज जी, ऐसे मेरे जैसे पतित को मार्गदर्शन देते रहें। आप करुणा के सागर ही सागर हैं, आप हर एक जीव का कल्याण चाहते हैं। गुरु महाराज जी का यश सब लोगों में फैले। गुरु महाराज की जय।
धन्यवाद तुम्हारा आनंद, तुम पुस्तकों का वितरण कर रहे हो, ये prabhupada कृपा है। जब भगवान के भक्त हमको सेवा में लगाते हैं तो ये समझो कि भगवान की कृपा है भक्तों के माध्यम से। ये पुस्तकों का वितरण prabhupada ही चाहते थे। prabhupada जो हैं, क्योंकि मैं सुन रहा था एक prabhupada जी के लीला अमृत में prabhupada ने कहा कि साम्यवाद, कम्युनिज्म, पुस्तकों के वितरण से साम्यवाद की, कम्युनिज्म की प्रचार हुआ, कितने देशों में साम्यवाद फैल गया। तो prabhupada ये कहते हैं कि ये जो दिव्य पुस्तकें हैं, ये जो ट्रांसेंडेंटल लिटरेचर है, ये भी अगर लोगों तक पहुंचेगा तो लोगों पर ज़रूर असर होगा, लोग बदलेंगे। और ये करके दिखा दिया prabhupada ने, देशों को बदल दिया। तो बहुत अच्छा कर रहे हो तुम, मेरी शुभकामनाएं तुम्हारे साथ में हैं आनंद, और तुम बस पुस्तकों का वितरण करते रहो, क्योंकि ये आत्मा के स्तर का काम है। हमारे यहाँ भी एक भक्त है, उसका नाम है मधुप्रिया दास। वो कहते हैं पुस्तकों का वितरण जो है एडिक्शन है, एक जैसे लत लग जाती है किसी को, ऐसा है, क्योंकि ये आत्मा के स्तर पर है। बहुत अच्छा लगता है पुस्तकों का वितरण करने के लिए। जो भी पुस्तकों का वितरण करता है बड़ा आनंद का अनुभव करता है। मैंने इतनी नहीं, मैं थोड़ी बहुत एक बार मॉन्ट्रियल में की थी मैंने पुस्तकों का वितरण, और एक बार अफ्रीका में, मुझे बहुत अच्छा अनुभव हुआ था उसमें। आप सब लोग अच्छे पुस्तकों का वितरण कर रहे हो, पर मेरे, मैं इतनी नहीं कर पाया अपने जीवन में, पर ये बहुत ही दिव्य काम है पुस्तकों का वितरण करना। लोग तक पहुंचेंगे तो लोग नास्तिकवाद से बचेंगे, लोग भगवान की ओर मुड़ेंगे। prabhupada जी की पत्रिका जो है उसने prabhupada जी ने क्या नाम रखा है? बैक टू गॉड हेड, भगवान की ओर मुड़ो। prabhupada हमको नरकों में जाने से बचाना चाहते हैं। भगवान की ओर हमने मुड़ना है और जीवन को सफल करना है। धन्यवाद आनंद।
रितिका माता कनाडा से, Hare Krishna to Guru Maharaj, please accept my humble obeisances.
Canada में कौन सी जगह?
I think Toronto में है,
Toronto.
कंफर्म नहीं है। Please accept my humble obeisances unto your lotus feet. Please give me your blessings to progress in devotional service. How to fully surrender to Guru?
How to fully surrender? Ritika माता, आपके गुरुजी कौन हैं ये नहीं बताया ना उसने। सरेंडर बस प्रयास करना है। Try the key of success. मन हमारा दूषित हुआ है विषय विकारों के कारण, तो इसलिए हम सरेंडर नहीं कर सकते, लेकिन बार बार करत करत अभ्यास से जड़मति होत सुजान, रस्सी आवत जात से शिला पड़त निशान। जब कोई कुएं से जब पानी निकाला जाता है, रस्सा नर्म होता है, पर जब पत्थर को रस्सा बार बार लगता है उसमें भी घाव हो जाता है, निशान पड़ जाता है। तो अभ्यास करने से धीरे धीरे समर्पण हो जब हो पाएगा। जप बढ़ाना है, नियमों का जितना पालन करना है, विषय विकारों को घटाना है, विषय विकार खत्म करने हैं, क्योंकि जब विषयों में मन लगता है तो फिर समर्पण नहीं हो सकता। विषय विकारों से मन को हटाना है और भगवान के चरणों में लगाना है। ग्रेजुअली होगा। रितिका माता।
hare krishna. आज, अ, सूरत से अनिता माता जी और उनके परिवार ने आज के प्रसादम का आयोजन किया है, तो उनका और उनके परिवार का srila prabhupada ashram उधमपुर के सभी भक्तों की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद। हरि बोल। अ, दिल्ली से मोक्षा माता जी ने सात भगवत गीता स्पॉन्सर की, तो उनका और उनके परिवार का srila prabhupada ashram उधमपुर के सभी भक्तों की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद।
हरि बोल।
दुबई से परीक्षित प्रभु ने 125 भगवत गीता, ब्रज मंडली ने 125, वृषभानवी ने 125 और गोवर्धन ने 125 भगवत गीता स्पॉन्सर की, तो इनका और इनके परिवार का srila prabhupada ashram उधमपुर के सभी भक्तों की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद।
हरि बोल, हरि बोल।
कलकत्ता से आहूजा जी ने 500 भगवत गीता स्पॉन्सर की, तो इनका और इनके परिवार का srila prabhupada ashram उधमपुर के सभी भक्तों की ओर से बहुत बहुत धन्यवाद। हरि बोल।
हरि बोल, हरि बोल, सबका धन्यवाद। रिजाइना, ये रितिका रिजाइना पहली बार प्रश्न किया उन्होंने, पहले किया था। धन्यवाद रितिका माता तेरा, लगी रहो भक्ति में, प्रयास करो। Try is the key of success, कोशिश कामयाबी की पहली सीढ़ी है। और तो नहीं कोई प्रश्न? स्कंद पुराण में तुलसी देवी की प्रशंसा इस प्रकार की गई है। मैं तुलसी देवी को नमस्कार करना चाहता हूँ।